Hello friends, welcome back to my channel. If you are new viewer, please subscribe my channel for more videos. आज हम बात कर रहे हैं कि जो आधार कार्ड है उसका जो डेटा है उसको चोरी होने से कैसे बचाएं। How to protect Aadhaar data from theft. तो आपको जो चीजें हैं उसको यूज करके आप आधार कार्ड के जो डेटा है उसका मिसयूज है उसको रोक सकते हैं। तो इस वीडियो में हम समझेंगे कि आधार कार्ड के डेटा को कैसे बचाया जा सकता है, उसको चोरी होने से कैसे बचाया जा सकता है और उसके मिसयूज को कैसे बचाया जा सकता है। तो इन सब बातों को समझेंगे तो वीडियो के अंत तक बने रही है, तभी आपको पूरी डिटेल समझ में आएगी। तो वन बाय वन समझते हैं। तो जो आधार कार्ड है आज बैंक से खाता खुलवाने से लेकर सभी सरकारी कामों में आधार जरूरी दस्तावेज बन गया है। साथ ही इसके दुरुपयोग की आशंका भी बढ़ गई है। आप कोई भी फॉर्म भरने जाएं, आप किसी भी तरह का सिम लेने जाएं या कोई भी चीज करने जाएं, आपको आधार की डिटेल देनी ही पड़ती है। तो इस डिटेल के साथ साथ क्या है, आपके आधार के जो डेटा है उसका मिसयूज भी हो सकता है। तो उससे बचने के लिए इसमें इस वीडियो में इंफॉर्मेशन दे रही हूँ कि कैसे आधार के डेटा की चोरी से बचाया जा सके। तो इसके दुरुपयोग की आशंका भी बढ़ गई है और ऐसे में आधार कार्ड के गलत इस्तेमाल से बचने के लिए नियामक UIDAI ने यूजर्स को बायोमेट्रिक लॉक व अनलॉक की सुविधा दे रखी है। तो इस वीडियो में समझेंगे कि बायोमेट्रिक लॉक और अनलॉक कैसे होता है, किस तरीके से इस जो सुविधा है उसको यूज किया जा सकता है। तो इसके बारे में पूरी जानकारी रखते हैं। तो आधार अनलॉक करने के लिए क्या जरूरी है, तो इस सुविधा का इस्तेमाल कोई भी यूजर घर बैठे कर सकता है। इसके लिए यूजर के पास आधार कार्ड में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और इंटरनेट वाला डिवाइस होना जरूरी है। अब ये समझते हैं कि आधार के बायोमेट्रिक को कैसे लॉक करें, बाद में समझेंगे अनलॉक कैसे करें, अभी समझते हैं कि लॉक कैसे करें। तो सबसे पहले यूजर को आधार की आधिकारिक वेबसाइट, जो ये जो वेबसाइट मैं आपको दिखा रही हूँ HTTPS, तो इस पे जाके आधिकारिक वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट है, उस पे जाना है। वहां ऊपर की तरफ आधार मेन्यू नजर आएगा।
मेन्यू में माय आधार पर क्लिक करें। इसके बाद आधार जो है सर्विसेज का सेक्शन खुलेगा। वहां आधार बायोमेट्रिक लॉक या अनलॉक पर क्लिक करें। तो इस तरीके से बायोमेट्रिक लॉक कर सकते हैं। अब समझते हैं कि बायोमेट्रिक लॉक करने के लिए लॉक सिलेक्ट करें, फिर अपना 12 अंकों का आधार नंबर डालें, यानी कि बायोमेट्रिक जो है लॉक अनलॉक का आपने ऑप्शन खोल लिया तो लॉक करने के लिए लॉक सेलेक्ट किया, फिर अपना 12 अंकों का जो आधार नंबर है वह आपको टाइप करना होगा, उसमें डालना होगा। निर्देशों का जो उसमें निर्देश आएंगे उसका पालन करना होगा, फॉलो करना होगा उसको। और जो तो ओटीपी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर या ईमेल पर आ जाएगा। अगर लिंक होगा आपका आधार के साथ मोबाइल नंबर तो आपका मोबाइल नंबर पे क्या है ओटीपी आ जाएगा या ईमेल पर आएगा। अगर आपका आधार कार्ड में मोबाइल लिंक नहीं है तो आपका ईमेल पर आएगा। इसे बॉक्स में भरें। ओटीपी डालने के बाद इनेबल बटन पर क्लिक कर दें। इसके बाद मैसेज मिलेगा जिसमें यह लिखा होगा कि आपका आधार बायोमेट्रिक सफलतापूर्वक लॉक हो गया है। इस तरीके से आप, आप अपने आधार कार्ड के डेटा की चोरी होने से बचा सकते हैं और साथ ही साथ यह आपके लिए इसे अगर आप अनलॉक करना चाहे तो अनलॉक भी कर सकते हैं। तो अब समझते हैं कि आधार कार्ड के बायोमेट्रिक को कैसे अनलॉक करें। तो जो इस तरीके से जो लॉक अनलॉक की सुविधा सरकार के द्वारा आधार कार्ड के डेटा को चोरी होने से बचाने के लिए दी गई है, अगर आप इसको समझ जाते हैं और अपने आधार कार्ड में चेंजेस करके इस तरीके से अगर प्रोटेक्ट कर लेते हैं तो आपके जो आधार कार्ड का डेटा है उसका मिसयूज होने से बच जाएगा और समय-समय पर आप इसे अनलॉक या लॉक कर सकते हैं। तो उपरोक्त प्रक्रिया द्वारा दोहरानी होगी, जैसे कि लॉक किया था वैसे ही इस तरीके से क्या है कि आपने क्या है सबसे पहले यूजर की आधार जो आधार कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट है उस पे जाना होगा। ये रही H T T T P S, इस पे जाके आपने क्या करना है, ऊपर की तरफ आधार मेन्यू नजर आएगा, मेन्यू में माय आधार पर क्लिक करें। उसके बाद आधार सर्विसेज का सेक्शन खुलेगा।
वहाँ आधार बायोमेट्रिक लॉक या अनलॉक पर क्लिक करेंगे तो आपने अब सेलेक्ट करना है अनलॉक। तो अनलॉक में क्या है, आपको ऑप्शन आएगा, इसमें आप अगर क्लिक करते हैं तो ही आपका जो लॉक हुआ था बायोमेट्रिक वो अनलॉक हो जाएगा। इस तरीके से आपको ऑफिशियल वेबसाइट से करना है। अब क्या करना है, क्या बायोमेट्रिक अनलॉक किए बगैर आधार का इस्तेमाल हो सकता है कि अगर आपने जो आपने आधार कार्ड की वेबसाइट पर जाके जो U I D A I की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे जाके आपने अपने आधार कार्ड का जो लॉक अनलॉक का बायोमेट्रिक लॉक अनलॉक का जो है काम कर दिया, उसको आपने समझ लो कि लॉक कर दिया। अगर लॉक कर दिया, क्या अनलॉक किए बगैर आधार का इस्तेमाल हो सकता है? तो नहीं। अस्थायी रूप से बायोमेट्रिक लॉक करने के बाद यूजर इसे बगैर अनलॉक किए इस्तेमाल नहीं कर सकता। ऐसे में कोई भी आधार कार्ड का इस्तेमाल गलत तरीके से नहीं कर सकता है। तो मैंने आपको इस वीडियो में समझाया कि आधार बायोमेट्रिक लॉक करें और सुरक्षित रखें अपना डेटा। तो इस तरीके से आप क्या है, आप जो है इस वीडियो को शेयर करिए जिससे कि और भी व्यक्ति क्या है आज अपने आधार कार्ड के ये डेटा चोरी होने से, उसका दुरुपयोग होने से अपने आधार कार्ड को बचा सकें। क्योंकि हर कार्य के लिए, चाहे वो सरकारी है, प्राइवेट या कोई आप जॉब करते हैं, तो सब जगह क्या है, आधार कार्ड लगता है। ए टू जेड आजकल डॉक्यूमेंट्स में आधार का इस्तेमाल होता है। आधार का नंबर और सारा कुछ आपको देना पड़ता है और उसकी एक कॉपी भी लगानी होती है। तो इस तरीके से जो वकील भी हैं उनका भी आधार कार्ड आजकल केसों में लगता है। कई स्टेट में जो है आधार कार्ड कंपलसरी है किसी भी केस में लगाना। तो इस तरीके से कहीं भी इसका मिसयूज हो सकता है, चाहे वो वकील हो चाहे वह कई अदर पर्सन हो। तो अगर आप इस वीडियो के माध्यम से अपने जो आधार कार्ड है उसको प्रोटेक्ट करना चाहते हैं तो आपको मैंने जो प्रोसीजर बताया उसके थ्रू आप कर सकते हैं। फ्रेंड, आप इस वीडियो को आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे तो और लोगों को भी इसका फ़ायदा मिलेगा। If you like my video, thank you for watching this video.